वेलकम फ्रेंड एक बार फिर स्वागत है आपका इस्टुएंट अड़ा पर मैं हूँ केस्तोमर दोस्तो आज हम फर्स्ट एफेक्ट्यू डिसकस करेंगे यानि फ्रिप्रेंटली आक्ष्ट कोशन जो कोशन लगातार हमसे बूचे जा रहे हैं आज उनका मैं वन बाई वन आ कोशन आपको मिलते रहें तो चलिए सुरू करते हैं पहला कोशन जो लगातार हमसे पूछ जा रहा है वो है कैन आई ट्रस्ट इगनू री एवलूशन रिजल्ट मतलब जो इगनू का री चेकिंग प्रोसेस होता है उस पर क्या हम विश्वास कर सकते हैं इसका जवाब हाँ है बट इसके लिए कंडिशन है जब आप शौर हो अगर आपको लगता है वाकिया में अपने अपना पेपर अच्छे से किया था बट उसके अकोडिंग आपके मार्क्स नहीं आए है देन तबी आप पर एवलूशन के लिए जाए अधरवाइस कोई नहीं है कि आप इसके ल जाते हैं रही बात ट्रस्ट की तो ट्रस्ट आप कर सकते हैं बट आप 100% शौर हों कि आपने मेहनत की थी बट उसके अकोडिंग आपका रिजल्ट नहीं आया तो डेफिनेटली जब आप ली चेकिक लिए जाते हैं तो आपके मात इंप्रूव हो जाते हैं सो सेकंड कोशन ह मतलब जो BCA अगर आप इगनू से करते हैं उसकी कोई वैल्यू है या नहीं है तो उसका जवाब है हाँ अगर आप कहीं से भी BCA करते हैं चाहे वो रेगुलर उनिवर्सिटी हो या ओपन उनिवर्सिटी हो डिगरी की वैल्यू तो सेम ही है अगर आप आगे इसमें MCA के लि तो करना पड़ेगा तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इसकी वैल्यू है और आप अगर इगनू से BCA कर रहे हैं तो काफी बैटर है उसका एक्जामपल मैं आपको लेडि दे चुका हूं चिनोंने इगनू की एक एप त्यार की है वो BCA स्टूडेंट ही थे जिस आप के समझ ही गए होंगे तो इसके रिगार्डिंग अगर आपका यह कोश्चन बनता है इसकी वैल्यू है या नहीं तो मेरा जवाब हाँ है चलिए नेक्स कोश्चन की तरफ जाते हैं नेक्स्ट है Is this possible to appear in all eight papers at one time? एक साथ आप एक ही टाइब में आठ पेपर के लिए अपलाई कर सकते हैं या नहीं देखिए अगर आपके कुछ बैक के सब्जेक्ट है तो वो भी आप जब नेक्स्ट शैशन में उपने एक्जाम देते हैं मान लिए आपके दिसंबर में कुछ एक्जाम मे तो आपके बैक के एक्जाम है तो आप आठ एक्जाम एक ही बार में दे सकते हैं इसमें कोई प्रोडम नहीं होगी मैं ओलड़ी इसके रिगारड़े के एक वीडियो बना चुका हूँ कि कौन सी रिफ्रेंस बुक आपके लिए बैटर है तो मैं डिस्कॉशन में लिंक देता हूँ उस वहाँ से आप जाके वीडियो देख सकते हैं कि कौन सी बुक आपके लिए बैटर रहेगी नेक्स कोशन की तरफ चलते हैं इनोड़े हमसे पूचाएगी जो इगनु का फर्स सेमेस्टर है उसमें कितने एक्जाम या सब्जक्ट होते हैं इसके लिए कोई फिक्स नहीं है यह डिपेंड करता है आपके प्रोग्राम पर आपके कोर्स पर कि आपका कोर्स कितने साल का है या क्या उसका प्रोसीजर है Example के लिए अगर आप BCA करते हैं तो आपके 1 सेमिस्टर में 5 सब्जेक्ट होते हैं और अगर आप BC करते हैं तो आपके 5 से 6 सब्जेक्ट होजाते हैं जो 32 कैडिट कुश्च करने होते हैं तो यह सब कैडिट के उपर डिपेंड होता है कि compulsory नहीं है कि आपके चार सब्जेक्ट हो या पांस सब्जेक्ट हो तो अगर आप फर्स सेमेस्टर से ये सोचते हैं कि आपके फिक्स सब्जेक्ट होंगे तो ऐसा नहीं है वो सब आपके कैड़िट के ओपर डिपेंड होता है नेक्स कोउइस्ट हैं डस इगनु कंडक्ट एक्जाम two times in a year एगनु साल में दो बार exam conduct करता है जून और दिसंबर में यह depend करता है आपके admission session पर अगर आप January में admission लेते हैं तो आपका exam December session में होता है अगर आप July session में admission लेते हैं तो आपका exam June में होता है Next question, इतना common question है कि 90% student इसको लेके question करते हैं How to calculate marks in theory and assignment So already मैं इसके लिए एक वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने आपको बताया है कि आप अपने marks assignment के और theory के किस तरह calculate कर सकते हैं और percentage निकाल सकते हैं So आप description में मैंने link दे रखा है वहाँ जाके वीडियो एक बार देख लें तो आपको completely समझ में आ जाएगा किस तरह से आप अपने assignment और theory के marks को calculate करेंगे और अपनी percentage find out करेंगे तो चलते हैं next portion की तरफ इनका question है कि अगर हम अगनू के assignment बनाते हैं तो उसको अपनी handwriting में लिखें या उसको typing करके लिखें So ये already आपके assignment में mention क्या हुआ है कि आप जब भी assignment बनाएंगे तो उसे hand return बनाएंगे ना कि print करके या typing करके So एक बार अपना assignment जब download करते हैं या उसका print out लेते हैं तो प्लीज एक बार instruction carefully पढ़ लें उसमें जोची लिखे हुई हैं उनको follow करें तैन आपको problem नहीं आने वाली है और आपका सिधा सबाब है कि आप by hand assignment बनाएंगे अगर आप typing करके assignment बनाते हैं तो आपका assignment reject हो जाता है और आपके marks grade card में नहीं show करते हैं डिगरी एक इगनु से करें एक दिल्ली इनिवर्सिटी से तो आपकी इगनु की डिगरी invalid हो जाएगी और in future आपको काफी problem face करनी पर सकती है तो ऐसा बिल्कुल ना करें और already एक मैं वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने बताया हुआ है एक साथ दो डिगरी कर सकते हैं और कर सकते हैं तो उसकी क्या condition होंगी इस question के regarding जो वीडियो है वो already मैं upload कर चुका हूँ तो प्लीज आप एक बार उसे देख लें ताकि आपको clearly समझ मैं सके कि आप एक साथ दो डिगरी कब कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं जो next question है और सबसे ज़्यादा पूशिजाने वला question है यह कि how long should assignment answer be मतलब assignment के answer कितने लंबे होने चाहिए और कितने words में होने चाहिए तो इसका answer है अगर आपका assignment question five marks का दिया है तो आप उसे five point में at least लिखेंगे ही लिखेंगे बर depend करता है अगर आपको word limit दे रखी है हमाँ पर तो आप word limit के word limit के according ही लिखें उसको साथ ही question के according अगर उसमें question की demand है diagram की chart की तो आप वो शब चीजे mention करें क्योंकि उसके अलग से marks होते हैं otherwise आप simply उसको explain करके लिख सकते हैं और word limit का भी ध्यान रख सकते हैं ताकि उसके word limit के according अगर आप नहीं लिखते तो आपके कहीं न कहीं marks deduct हो जाते हैं अगर आपका कोई assignment question 20-25 marks का है तो उसको कम से कम आप 2-3 pages में लिखें 2-3 pages both side से लिखने होंगे आपको ताकि आपके जो उसमें सभी point है वो शब mention हो पाएं आप उसको part wise करें question अगर 20-25 marks का है तो definitely उसक आप one by one on parts को attempt करें और उसको हर part को एक अच्छे तरीके से उसकी details को mention करें चाहे तो आप उससे के लिए google से help ले सकते हैं और साथ ही अपने reference book का भी use कर सकते हैं अगर आप assignment के answer points में लिखते हैं तो teacher को assignment check करने में तिकत नहीं आती जिसके कारण वो असानी सिपप का paper आपक लिखने का तरीका और आपके answer तक जल्दी पहुंच जाता है और आपको जल्दी ही वो सभी marks दे दिये जाते हैं जो उस question के regarding mention किये गए हैं अगर आप उसको describe नहीं करते हैं और points में नहीं लिखते हैं और चाहे आप उसे कितना भी अच्छे से लिख लें आपको complete marks कभी नह हैं तो अपने assignment को part wise question करें ऐसा ना करें कि first question पहले उसके बाद सीधा last question कर दिया अगर a part में पांच question दिये हैं तो a part को एक साथ ही करें b part को एक साथ करें अगर इस तरह से आप अपना assignment attempt करते हैं और question को लिखते हैं तो definitely आपको अच्छे marks मिलने वाले हैं तो दोस्तों ये सभी question हमसे लगातार पूछे जा रहे थे so मैं one by one income मैंने आपको जवाब दे दिया है because हर बार मैं सबको एक ही जवाब नहीं दे पाता और कई बार कई comments मेंसे miss हो जाते हैं so उसके लिए sorry but mind मत कीजेगा क्योंकि comments इतने आ जाते हैं कि वो कही नहीं miss हो जात करते रहें और हम उसको sort out करते रहें और सभी जरूरी वीडियो के link में description में दिये हुए है तो please एक बार description को check कर लिए जगा और वीडियो को like करना ना भूलिएगा और channel को subscribe कर लिजिए thank you so much मिलता हूँ आप से next video में thank you so much